दोस्तों नाइन्थ मई को सबसे बड़ी मूवी प्रभास की Kalki two eight nine eight AD movie release होने वाली है, जिसके आसपास कोई भी फ़िल्म रिलीज़ नहीं हो रही है। छोटी फ़िल्में रिलीज़ हो सकती है, लेकिन कोई बड़ी फ़िल्म के साथ Kalki का कोई क्लैश नहीं है। यानी कि ओनली Kalki मूवी थिएटर में रिलीज़ होने वाली है, जो कि अलग अलग लैंग्वेज में रिलीज़ होने वाली है। हालाँकि फ़िल्म को लेकर तो आए दिन कोई ना कोई अपडेट्स आती रहती हैं, लेकिन इस बार जो Kalki को लेकर अपडेट्स आई हैं वो मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Kalki मूवी आईमैक्स में रिलीज़ होने वाली है। अगर आप सब लोगों ने सुना होगा तो बहुत सारी फ़िल्में आईमैक्स थ्री डी ऐसे ऐसे कर कर रिलीज़ होती है। हालाँकि इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर थोड़ा सा असर पड़ता है, क्योंकि जब मूवी आईमैक्स में रिलीज़ होती है तो कमाई थोड़ी और ज़्यादा हो जाती है। बस इतना ही फ़र्क है, बाकी और कोई फ़र्क नहीं है। Kalki भले ही इंडिया के अंदर 9 मई को रिलीज़ हो रही है, लेकिन ओवरसीज़ में इस मूवी को घाटा लग सकता है। उसका रीज़न ये है कि हॉलीवुड में हॉलीवुड की एक मूवी रिलीज़ हो रही है जिसका अजीब सा नाम है, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो वो फिल्म रिलीज़ हो रही है टेंथ मई को। तो इसके असर मतलब इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर असर पड़ सकता है ओवरसीज़ में। फिलहाल अगर Kalki के बारे में बात करें तो दोस्तों Kalki एक बहुत बड़ी फिल्म होने वाली है, हम लोगों को पता ही है। और Kalki मूवी को लेकर एक अपडेट और आ रही है। ऐसा सुनने में आ रहा है कि Kalki मूवी का डायरेक्ट ट्रेलर रिलीज़ किया जाएगा, मतलब कि इसका टीज़र जो सुनने को मिल रहा था वो टीज़र नहीं रिलीज़ होगा। हालाँकि अभी कुछ भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई है कि इसका टीज़र आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि डायरेक्ट Kalki का ट्रेलर रिलीज़ होगा। हालाँकि Kalki का ग्लिम्स भी आया था, हम लोगों ने देखा था, वो काफ़ी बढ़िया था। तो मतलब कि इसका टीज़र आए ना आए उसका तो कुछ भी अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन इसका ट्रेलर ज़रूर आएगा। तो मतलब ट्रेलर को लेकर तो हम सब पहले से ही बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, लेकिन अगर इसका टीज़र आता तो, हालाँकि अभी न्यूज़ भी आई थी कि इसका टीज़र एक मिनट तीस सेकंड का रहेगा और टू मिनट प्लस करके कुछ ऐसा बताया गया था। फिलहाल देखते हैं कि इसका टीज़र होता है या फिर ट्रेलर होता है, ये भी देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है। और कहीं ना कहीं ये भी सुनने को मिल रहा है कि Kalki मूवी इंग्लिश लैंग्वेज में रिलीज़ नहीं होगी। हालाँकि ये चीज़ भी अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ मतलब न्यूज़ तो यही निकल कर आ रही है कि Kalki मूवी जो है इंग्लिश लैंग्वेज में रिलीज़ नहीं होगी। उसका रीज़न ये भी बताया गया है कि ऐसा नहीं है कि हॉलीवुड की फिल्म टेंथ मई को रिलीज़ हो रही है तो इसी के डर की वजह से Kalki मूवी जो है इंग्लिश लैंग्वेज में रिलीज़ नहीं हो रही, ऐसा कुछ भी नहीं है। हालाँकि बहुत सारे काम अभी बाकी हैं, तो इस वजह से Kalki मूवी जो है इंग्लिश लैंग्वेज में रिलीज़ नहीं हो पाएगी। लेकिन हो सकता है कि आगे पीछे ये फिल्म रिलीज़ हो, लेकिन अगर कुछ दिन बाद अगर फिल्में रिलीज़ होती हैं तो उसका कोई मतलब नहीं निकलता है, क्योंकि उसकी हाइप कम हो जाती है। फिलहाल अगर इसके प्रमोशन के बारे में बात करें तो दोस्तों बहुत जल्द, यानी कि अगले मंथ में Kalki मूवी का प्रमोशन स्टार्ट होने वाला है मार्च में। और जो है हमें पहले ही पता है कि आठ मार्च को इसका एक बहुत बड़ा पोस्टर आने वाला है।
तो पोस्टर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको हर एक वीडियो में बताती हूँ। तो जो है इसका जो है मार्च से प्रमोशन स्टार्ट हो जाएगा, मार्च में जो है इसका पोस्टर भी आएगा, वहीं अप्रैल में इसका ट्रेलर भी आएगा। तो Kalki जो है एकदम ओनली मूवी रिलीज़ होने वाली है थिएटर में। छोटी मोटी फिल्में रिलीज़ हो सकती हैं जो कि Kalki के आगे बहुत ही कम ही चांसेस हैं कि उनको ज़्यादा हाइप मिले या फिर ज़्यादा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन मिले, क्योंकि Kalki एक बहुत बड़ी मूवी है। नाग अश्विन ने खुद एक इंटरव्यू के दौरान ये चीज़ कंफर्म किया है और ये नौ पार्ट में बन भी रही है और छः हज़ार सौ साल पुरानी वहीं से शुरुआत इस फिल्म की स्टोरी दिखाई जाएगी। तो कलयुग में Kalki कैसे अवतार लेते हैं, Kalki भगवान, तो ये सारी चीज़ें फिल्म में हमें देखने को मिलने वाली हैं जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होने वाली हैं। तो ट्रेलर को लेकर तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। अभी फिल्म से बहुत सारे अपडेट्स तो आते रहेंगे।
तो Kalki मूवी के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं फटाफट कमेंट करके बताइए। और मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो से रिलेटेड अगर कोई बातचीत करनी हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।